नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Netizen Tutor पर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके SBI clerk PO mains और साथ ही आपके FCI AG3 pre result के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आप किसी भी अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, railway, SSC, banking, UP triple SC, किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपके SBI clerk और PO mains को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिले हो चुका है, लेकिन अभी तक रिजल्ट के बारे में कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं है। हालांकि SBI का दोस्तों सब कुछ अनएक्सपेक्टेड ही रहता है, कब इसका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना है और कब इसका रिजल्ट आएगा दोस्तों ये कोई भी ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं करती है। बट जैसे कि अगर हम लास्ट टाइम का सिनेरियो देखते हैं तो आपका जो रिज़ल्ट है PO का दोस्तों जो रिज़ल्ट था लास्ट टाइम आप after 23 days of the exam आपका आउट हो गया था, लेकिन इस बार अभी तक दोस्तों आपका रिज़ल्ट आउट नहीं किया गया है। साथ ही क्लर्क का दोस्तों रिज़ल्ट जो है मेंस का वो आपका एक मंथ के बाद आ जाता है, लेकिन अभी तक दोस्तों आपका एक मंथ से ज़्यादा हो गया है, लेकिन अभी तक रिज़ल्ट आउट नहीं किया गया है। साथ ही दोस्तों जो आपका FCI AG3 है उसका जो प्री का रिज़ल्ट है अभी तक आउट नहीं हुआ है और इसका दोस्तों जो मेंस एग्ज़ाम है वो एक्सपेक्टेड है कि आपका 5 मार्च को कंडक्ट करवाया जाएगा, लेकिन अभी रिज़ल्ट को लेकर कोई भी अपडेट नहीं है। कैंडिडेट्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि रिज़ल्ट की वजह से कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो अपना मेंस पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, तो इस वजह से दोस्तों यहाँ पर कैंडिडेट्स जो हैं उनका स्कोर बिगड़ सकता है मेंस के एग्ज़ाम में, क्योंकि अगर 5 को आपका एग्ज़ाम करवाया जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास बहुत ही कम डेज़ बचे हैं और अगर आपका रिज़ल्ट आता है तो उम्मीद है कि जिस दिन आपका प्री का रिज़ल्ट आएगा उसी दिन आपका मेंस का exam date exam admit card भी आ सकता है। क्योंकि लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ था FCI में कि जिस दिन आपका रिज़ल्ट आया था उसी दिन आपका मेंस का एडमिट कार्ड आ गया था। तो यहाँ पर जो भी कैंडिडेट्स रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं वो सभी अपनी मेंस की तैयारी पर फोकस करें, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इतना टाइम कभी नहीं देती है FCI कि आपको मेंस की तैयारी के लिए इनफ टाइम मिल सके। तो रिज़ल्ट का वेट कर नहीं करना चाहिए, आपको अपनी मेंस की तैयारी पर लग जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर प्री डिफाइंड कुछ भी नहीं रहता FCI में। सेकेंडली अगर हम बात करें आपके क्लर्क रिज़ल्ट के बारे में दोस्तों, तो क्लर्क और PO इन दोनों में से पहले आपको क्लर्क मेंस का रिज़ल्ट देखने को मिलने वाला है और उम्मीद है कि इस वीक में आपको ये तीनों ही रिज़ल्ट देखने को मिल सकते हैं। फरवरी के लास्ट से पहले पहले एक्सपेक्टेशन है कि तीनों ही रिज़ल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। और सबसे पहले दोस्तों आपको SBI clerk का रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है।
वहीं अगर हम बात करें सेफ स्कोर की इन तीनों ही एग्ज़ाम्स में, तो अगर आपने क्लर्क का एग्ज़ाम दिया है और आप किसी भी जोन से बिलोंग करते हो, अगर आपका स्कोर 75 प्लस बनता है और आपने अच्छे से अपनी एक्यूरेसी मेंटेन की है तो बिल्कुल दोस्तों आपका फाइनल लिस्ट में नेम ज़रूर आएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, क्लर्क में जो आपकी लिस्ट आएगी वही फाइनल होगी, उसी के बेसिस पर ज्वाइनिंग की जाएगी। नेक्स्ट इसमें कोई भी इंटरव्यू नहीं होता है। तो अगर आपका 75 प्लस स्कोर है तो बिल्कुल सेफ हो फाइनल सिलेक्शन के लिए। सेकेंडली हम बात करेंगे पीओ की। अगर आपने पीओ में अगर आपका 45 से 50 तक स्कोर बन जाता है तो दोस्तों बिल्कुल आपको इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। इस बार वैकेंसी भी अच्छी है दोस्तों, तो स्कोर इसके आसपास ही रहेगा और इससे कम भी रह सकता है। साथ ही अगर हम बात करें F C A G three के बारे में, तो दोस्तों इसका भी जो स्कोर है आपका 80 के प्लस रहने वाला है, 80 के लमसम इसका स्कोर रहने वाला है प्री का। अगर आपका इतना स्कोर है तो बिल्कुल आपको मेंस की प्रिपरेशन में लग जाना है। साथ ही रिज़ल्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया, एफ सी आई का रिज़ल्ट आपका दोस्तों हालांकि जल्दी आ सकता है, बट उम्मीद यही है कि जिस दिन आपका प्री का रिज़ल्ट आएगा उसी दिन आपका मेंस का एडमिट कार्ड भी आउट कर दिए जाएंगे। तो इसीलिए मेंस की प्रिपरेशन आप अच्छे से करते चलें, जिन्हें अपने स्कोर पर पूरा कॉन्फिडेंस है कि हाँ मेरा प्री क्लियर है, तो बिल्कुल आपको अपने मेंस की प्रिपरेशन में लग जाना है। साथ ही क्लर्क और पीओ, SBI clerk और पीओ दोनों के ही रिज़ल्ट दोस्तों आपको इसी वीक देखने को मिल सकते हैं। और जैसे ही आपकी रिज़ल्ट आउट होगा तो हम आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे। फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।